रोज़ रोज़ हमें एक ही टेंशन रहती है कि नाश्ते में ऐसा क्या बनाया जाए जिसे बच्चे खुश होकर खाएँ और बनाने में ज़्यादा मेहनत भी ना लगे। नमस्कार, मैं अंकिता आप सभी का स्वागत करती हूँ अपने यूट्यूब चैनल Ankita Ki Rasoi में। आज मैं आपके लिए ऐसे नाश्ते की रेसिपी लेके आई हूँ जो फटाफट से बनकर तैयार हो जाता है और बच्चों को तो बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है। तो चलिए नाश्ता बनाना शुरू करते हैं। यहाँ मैंने एक चम्मच सरसों का तेल लिया है, तेल गरम हो गया है और अब हम इसमें डाल देंगे आधा चम्मच जीरा और अब हम इसमें डाल देंगे छः से सात कटी हुई हरी मिर्च और ये यहाँ मैंने एक चम्मच सफ़ेद तिल लिए हैं, ये भी इस तड़के में हम डाल देंगे। इससे इस नाश्ते में बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। नाश्ता थोड़ा ज़्यादा चटपटा बने तो इसलिए मैंने हरी मिर्ची थोड़ी ज़्यादा डाली है। आप अगर बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप हरी मिर्ची कम इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसी में मैंने बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल दिया है। अब सारे तड़के को हमें लगातार चलाते हुए अच्छे से फ्राई कर लेना है। दोस्तों, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और देखिए, तड़का बिल्कुल अच्छे से फ्राई हो गया है। अब हम इसमें दो कटोरी भर के पानी डाल देंगे। यहाँ मैंने कटोरी का इस्तेमाल किया है नापने के लिए। आप घर का कोई भी गिलास या कोई भी बर्तन ले लीजिएगा और उसी के नाप से इसमें पानी डालिएगा। अब हम इसमें डालेंगे दो कच्चे आलू। यहाँ मैंने कच्चे आलू का इस्तेमाल किया है। दो मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं और उनको कद्दूकस करके धो के इसमें डाल देंगे। दोस्तों, रेसिपी आपको समझने में आसान लगे तो इसीलिए मैं घर के बर्तनों का ही इस्तेमाल करती हूँ और उसी के नाप से सारी रेसिपी में बताती हूँ, क्योंकि हर कोई अपने घर में नाप वाले कप नहीं रखता है, लेकिन कटोरी, गिलास, दाल सब्जी खाने के लिए हर घर में मिलता है, तो उसी के नाप से मैं अपनी हर रेसिपी बताती हूँ। एक चौथाई चम्मच मैंने इसमें नमक डाल दिया है। नमक थोड़ा कम ही डालिएगा क्योंकि नाश्ता बनने के बाद नमक बहुत तेज़ हो जाता है, तो आप इसमें कम से कम नमक का इस्तेमाल करें। सारे मसाले डालने के बाद अब हमें इसे ढक्कन लगा देना है और इसमें एक बॉईल आने तक इसे पकाना है। और देखिए, पानी में बिल्कुल अच्छे से एक उबाल आ गया है, यानी कि पानी बिल्कुल अच्छे से बॉईल हो गया है। ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, दो से तीन मिनट में ही इसमें एक अच्छा सा बॉईल आ गया है और जो हमने इसमें कच्चा आलू डाला था वो भी बिल्कुल अच्छे से पक गया है। अब इसमें हम एक कटोरी भर के सूजी डाल देंगे। जिस कटोरी के नाप से मैंने पानी डाला था उसी कटोरी के नाप से मैंने इसमें एक कटोरी भर के सूजी का इस्तेमाल किया है। अब गैस का फ्लेम बिल्कुल कम कर देना है और फटाफट से इसको हमें मिक्स कर देना है। इसको हमें जल्दी जल्दी मिक्स करना है क्योंकि सूजी है ना जो सारा पानी सोख लेती है बहुत जल्दी और इसमें गांठ पड़ जाती है, इसलिए हमें इसे फटाफट से मिक्स करना है ताकि इसमें गांठें ना पड़े।
अभी हमने गैस का फ्लेम ऑफ़ नहीं किया है, गैस का फ्लेम बिल्कुल कम कर दिया है। और देखिए सूजी बिल्कुल अच्छे से मिक्स हो गई है, इसने सारा पानी सोख लिया है और ये डो के फॉर्म में आ गई है। अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और तीन से चार मिनट के लिए इसको ढककर रख देंगे ताकि ये बिल्कुल अच्छे से सेट हो जाए। तीन से चार मिनट के बाद ढक्कन हटाएँगे और हाथ पर हमें थोड़ा सा तेल लगा लेना है। हाथों पर तेल लगाने से ये जल्दी सेट हो जाएगी और हाथ पर भी नहीं चिपकेगी। अब हमें इस तरह से इसको हल्के हल्के हाथ से अच्छे से सेट कर देना है। सूजी को हमें बिल्कुल ठंडा नहीं करना है, अभी भी ये अच्छे से गर्म है और गर्म में ही हमें इसे सेट करना है और गर्म में ही हम इसका नाश्ता बनाएँगे। ठंडे होने के बाद इसका नाश्ता इतने अच्छे से नहीं बन पाएगा। एक बार और मैंने थोड़ा सा तेल हाथों पर लगा लिया है। अब इसमें से हमें थोड़ा सा ये सूजी का बैटर ले लेना है और इसको इस तरह से गोल गोल करके चिकना कर देंगे। और हथेली से इसको इस तरह से हम हल्का सा दबा देंगे और इसके बीच में हमें होल कर देना है, साइड से भी इसको बिल्कुल अच्छे से सेट कर देना है। ये देखिए, इस तरह से हम इसमें उंगली से होल करेंगे। जैसे हम बड़ा बनाते हैं दाल का, उसी तरह से हमें इसे बनाकर तैयार कर लेना है। और ये देखिए, ये एक मैंने बना लिया है, बाकी का सारा नाश्ता भी हम इसी तरह से बनाकर तैयार कर लेंगे। एक बार मैं आपको और बनाकर दिखाती हूँ। इस तरह से हमें इतनी बड़ी लोई बनानी है, जितनी बड़ी हम रोटी बनाते हैं, उसके साइज़ की हमें लोई बनाकर इस तरह से बीच में होल करते हुए, बड़े की शेप दे के हुए इसको नाश्ते को बनाकर तैयार कर लेना है। तो देखिए, ये कितना सुंदर सा हमारा डिज़ाइन बनकर तैयार हो गया है। तो देखिए, सारा नाश्ता मैंने इसी तरह से बनाकर तैयार कर लिया है। यकीन मानिए दोस्तों, बहुत ही स्वादिष्ट ये जो नाश्ता है हमारा बनकर तैयार होगा और इसको बनाने में हमें ज़्यादा मेहनत भी नहीं करनी पड़ेगी। बच्चों को तो ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है। एक कढ़ाई में मैंने तेल को गर्म होने के लिए रख दिया था और तेल बिल्कुल अच्छे से गर्म हो गया है। अब हम एक एक करके ये सारा नाश्ता इस गर्म तेल में डाल देंगे। जितना नाश्ता इस तेल में आसानी से आ जाए, उतना नाश्ता हम इसमें डाल देंगे। ये आपस में बिल्कुल भी नहीं चिपकता है। तो आराम से हम इसमें छः से सात पीस इकट्ठे डालकर फ्राई कर सकते हैं। और इसको डालने के बाद में हमें इसे तुरंत नहीं पलटना है। थोड़ी देर बाद जब ये तैर के तेल में ऊपर की तरफ़ आने लग जाएगा, तब हम इसे पलटेंगे। थोड़ी देर के बाद हम इन्हें पलट देते हैं। दूसरी साइड से भी हम इन्हें अच्छा क्रिस्पी होने तक फ्राई करेंगे। और इसी तरह से अलटते पलटते हुए लाइट गोल्डन कलर आने तक हमें इन्हें तलना है। तो देखिए नाश्ते को अलटते पलटते हुए हमने अच्छे से फ्राई कर लिया है और ये अच्छे से क्रिस्पी भी हो गया है। तो अब हम इन्हें एक प्लेट में निकाल लेते हैं।
तो देखिए, एक कप सूजी से हमारा जो है बहुत ही टेस्टी खस्ता नाश्ता बनकर तैयार हो गया है, जो बच्चों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। आप इसे सुबह के नाश्ते में या शाम की चाय के साथ या बच्चों के टिफ़िन में भी आप इसे दे सकते हैं। बच्चों को तो ये इतना पसंद आएगा कि रोज़ रोज़ आपसे यही नाश्ता बनवा कर खाना चाहेंगे बच्चे। और बाकी के बचे हुए नाश्ते को भी हमें इसी तरह से फ्राई कर लेना है। और ये देखिए, देखने में जितना खूबसूरत है, यकीन मानिए खाने में उससे कहीं ज़्यादा ये टेस्टी बना है। मैं आपको इसका एक पीस दिखाती हूँ और देखिए कितना बाहर से खस्ता ये नाश्ता बना है। जितना ये बाहर से खस्ता है, उतना ये अंदर से सॉफ्ट है। तो आपको मेरी ये चटपटे से नाश्ते की रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you.